तो हेलो वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है पारस सिंह एंड आप देख रहे हैं Paras Official यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम एक न्यू इवेंट कवर करेंगे, साथ ही साथ जो बंदे क्लासिक क्रेट की लीक्स का वेट कर रहे हैं थोड़ा सा वेट और कर लो। मेरे हिसाब से एक दो दिन तक मैं इसके ऊपर वीडियो डाल दूंगा कि क्या क्या चीज़ें आने वाली हैं। मेरे हिसाब से इस बार क्लासिक क्रेट में थोड़ी अच्छी आइटम्स आएंगी, होप सो अच्छी आइटम्स आएँ, क्योंकि काफ़ी बंदों के पास क्लासिक क्रेट भर भर के पड़ी है। मेरे पास आप देखोगे तो 180 क्रेट है, उसके अलावा यहाँ पर देखोगे 620 स्क्रैप है। आपके पास कितनी क्रेट पड़ी हुई है मेरे को कमेंट करके बताना। काफी सारे बंदे ग्लेशियर का वेट कर रहे हैं, बट ग्लेशियर नहीं आएगी और कोई शायद अपग्रेडेबल आइटम आ सकती है, कंफर्म नहीं हूं बट आ सकती है। जैसे मेरे पास लीक्स निकल के आएंगी मैं लीक्स दिखा दूंगा। इसके अलावा न्यू इवेंट आया है उसे देख लेते हैं। अब आज जो न्यू इवेंट आया है इसका नाम है the e sports game changer. इसके अंदर आप देखोगे तो ये पार्ट टू है। पार्ट वन में भी हमें वाउचर मिल रहे थे, रिवॉर्ड्स अलग थे, बट पार्ट टू में रिवॉर्ड्स अलग है। मैं आपको रिवॉर्ड्स दिखा देता हूं। सबसे पहले तो यहां पर आपको काफी सारे क्रिएटर दिख जाएंगे जिनको आप वोट कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा वोट जोनाथन को ही पड़ेंगे। बाकी देखते हैं कौन जीतता है, कौन विन करता है। इसके अलावा आपको एक आउटफिट मिल रही है जो कि मुझे काफी प्यारी लगी, क्यूट आउटफिट है देखोगे तो, एंड आउटफिट फ्री में मिल रही है तो भाई कौन ही मिस करेगा। तो सबसे पहले मैं आपको इवेंट के बारे में बता दूं तो सैनोक में आपको बूट कैंप पे उतरना है, उसके बाद लिविक स्टार्ट करना है, मिडस्टीन में उतरना है आपको, एंड उसके बाद कराकिन में आपको नीमो पे उतरना है, ठीक है। नीमो करके एक जगह का नाम है, आप पढ़ लेना, ठीक है। वहां पर आपको लैंड करना है बस, एंड ये मिशन कंप्लीट। एंड यहाँ पर आपको टोटल 300 टिकट मिल रही है। सैनोक में आपको 50 मिलेगी, उसके बाद लिविक के अंदर 100 मिलेगी, एंड उसके बाद जो कराकिन है उसके अंदर आपको 150 मिलेगी, ठीक है। तो लॉगिन भी कर ही लेता हूं मैं। लॉगिन करने के बाद चलते हैं दूसरे इवेंट पे। अब ये वाला जो इवेंट है ये डेली इवेंट है, इसमें आपको डेली के 120 वाउचर मिलेंगे। तो इसमें करना क्या है, दो बार वीकेंड ही खेलना है सिर्फ। खेलोगे आप अनरैंक्ड भी खेल सकते हो, ठीक है। आपको स्टार्ट करना है, जाके मर जाना है, आपका कंप्लीट हो जाएगा, 120 टिकट आपको मिल जाएगी। उसके बाद तीसरे पे आते हैं, तो ये भी डेली का ही है। इसके अंदर आपको 180 टिकट डेली मिलेगी। तो डेली आपको सिर्फ तीन बार अरीना विन करना है, जो टीडीएम होता है वो खेलना है एंड विन करना है। पूरी की पूरी टीम जीतेगी तो ही आपका यहाँ पर काउंट होगा। विन करना है तीन बार एंड यहाँ पर आपको 180 टिकट मिल जाएगी। 30 पहले पे मिलेगी, जैसे दो विन कर लोगे तो 60 मिलेगी, उसके बाद जैसे तीन विन कर लोगे तो 90 और मिलेगी। अब यहाँ पर मेरे पास काफी सारी टिकट्स हैं पहले से, मैं आपको दिखा देता हूँ। एंड यहाँ पर हम रिडीम भी करेंगे कोई ना कोई आइटम। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ वोट वाले सेक्शन पे, एंड यहाँ पर आप देखोगे तो 2160 टिकट मेरे पास है, क्योंकि पिछली बारी आउटफिट मेरे पास पहले से थी तो मैंने वो बाय नहीं की थी, एंड उसके अलावा कुछ ढंग का था नहीं, तो मैंने सोचा कि चलो रहने देते हैं एंड मेरा अब काम आ जाएगा। तो इस वाली आउटफिट को पहले देख लेते हैं ये आउटफिट अपने पास है या नहीं। तो इसके ऊपर तो कुछ भी नहीं लिखा है, मतलब ये आउटफिट अपने पास नहीं है। इसके जो बाल हैं वो भी चेक कर लेते हैं हम।
तो बाल है मेरे पास भाई साहब, इसके बाल मेरे पास हैं भाई, इन्वेंट्री के अंदर देखो वन लिखा है और आउटफिट नहीं है। वाह क्या बात है। मैंने देखा काफी बार मेरे को हेडगियर वगैरह बाल वगैरह बहुत ज्यादा मिलते हैं, जूते चप्पल बहुत ज्यादा मिलते हैं, आउटफिट रह जाती है और आउटफिट फिर ऐसे इवेंट से निकालनी पड़ती है मुझे। तो पिछली वाली आउटफिट तो अपने पास पहले से थी, तो अब यहाँ पर इस वाली आउटफिट को भी निकाल लेते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने रिडीम किया, आप देख सकते हैं इन्वेंट्री में मेरे एक आ गई। ओके करता हूँ। अब अपने पास जो टिकट बची है वो बची है 360, तो ये मेरी वेस्ट ही हो जाएगी जहां तक मुझे लग रहा है। तो यहाँ पर मैं जोनाथन को वोट दे देता हूँ, ठीक है। जोनाथन को वोट दिया, वोट देने के साथ साथ स्क्रैप भी मिल रहे हैं भाई साहब, ये तो मैंने देखा ही नहीं। चलो ठीक है, बाकी यहाँ पर जोनाथन के अलावा मैं देखूं तो मावी भाई भी अपने रेस में हैं, तो इनको भी वोट दे दूंगा मैं। एंड इसके अलावा मैं स्काउट को दे दूंगा। एंड बाकी मेरे पास बचेंगे वोट तो मैं सबको थोड़े थोड़े वोट दे दूंगा, है ना। इसके अलावा आप देख सकते हो मैंने सारे के सारे मिशन भी कंप्लीट कर लिए इसी के साथ साथ। एंड चलते हैं अब दस दस यूसी वाला भी ट्राई कर ही लेते हैं। तो यहाँ पर मैं करता हूँ ओके एंड प्राइस पाथ पे, ओ मेरा नया लेवल भी तो खुलने वाला है, पंद्रह दिन हो गए ना लॉगिन करते हुए। तो सबसे पहले इसे कलेक्ट करता हूँ। अट्ठाईस लेवल पे मैं पहुंच गया एंड अट्ठाईस लेवल पे अपने को एक वाउचर मिला। ओके करता हूँ। ओके करने के बाद मेरे पास काफी सारे वाउचर हो गए अट्ठाईस लेवल पे, क्योंकि एक चीज अनलॉक होने वाली थी वो थी इवेंट शॉप के अंदर जाके न्यू वाली क्रेट। भाई साहब पहले मैं इस वाली क्रेट को खोलता था, ठीक है, सतारह बार मैं खोल चुका हूं और, और सही बता रहा हूं, सतारह बार के सतारह बार में मुझे पॉपुलैरिटी मिली है या पेंट मिला, कुछ भी ढंग का नहीं मिला। अब ऐसा करता हूं, ओके करता हूं। ओके करने के बाद ये जो न्यू क्रेट खुली है ना उस पर चलते हैं। सबसे पहले दस यूसी की यहाँ भी खोल लूं। ये वाली तो मैंने अठारह बार खोल ली भाई, पेंट और पॉपुलैरिटी, इसके अलावा कुछ नहीं मिला। उसके बाद इस वाली क्रेट पे आते हैं, मैंने एक बार भी नहीं खुले क्योंकि ये अट्ठाईस लेवल पे खुलने वाली थी और आज ही मेरे अट्ठाईस लेवल हुए हैं। तो जय माता दी बोल के ओके पे क्लिक करता हूं, दस यूसी पे क्लिक करता हूं। अरे यार इतने दिन से मैं इतने सारे मिशन कंप्लीट करके क्या पेंट लेने के लिए यहां पर आया हूं। अब मैं वाउचर देख लेता हूं अपने पास वाउचर कितने हैं। तो यहां पर साठ यूसी का बोल, भाई साठ यूसी होनी चाहिए अकाउंट में। ओके साठ यूसी नहीं होगी तो हम क्रेट खोल ही नहीं सकते भाई साहब। तो अपने को पहले साठ यूसी डालनी पड़ेगी क्योंकि वाउचर तो मेरे पास पड़े हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो वाउचर तो अपने पास पड़े हैं, मैं आपको दिखा देता हूं। इन्वेंट्री पे चलता हूं एंड यहाँ पर चलता हूं वाउचर पे, तो यहाँ पर एक ही वाउचर है। एक वाउचर के लिए कौन यूसी डलवाएगा भाई, चार पांच वाउचर होते फिर तो मैं यूसी डलवाता भी। छोड़ो कोई बात नहीं, यहाँ पर चलते हैं, दस दस यूसी वाली दो और खोल लेते हैं। तो यहाँ पर इवेंट शॉप पे चलता हूँ, ये वाली तो हम खोल नहीं सकते, इस वाली को ही खोल लेते हैं, क्या पता इसी में कुछ ढंग का मिल जाए। लो जी भाई ग्राफ्टी, भाई इस ग्राफ्टी ने तो जीना हराम कर दिया, सात बार मिल गई मुझे। देखो इन्वेंट्री में सात है भाई। ग्राफ्टी क्यों डालते हैं मुझे समझ नहीं आता। जिस दिन मुझे मिल गए ना ये BGMI वाले, उस दिन मैं पूछूंगा ये ग्राफ्टी का क्या मतलब है भाई, ग्राफ्टी डालने का। इसका ना कोई मिशन है ना कोई इवेंट है, बस दीवारों पे चिपकाते रहो। अब यहाँ पर इसको इग्नोर करते हैं। दस यूसी अपने पास बची है तो दस यूसी में भी हम कुछ ना कुछ ट्राई कर ही लेते हैं, क्या पता दस यूसी में ही कुछ मिल जाए। उसके बाद इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। नहीं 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 नहीं, एक चीज और बतानी थी आपको, रुको।
तो यहाँ पर अपने को मिली है पॉपुलैरिटी जो कि 2000 है शायद, हाँ 2000 वाली है ये, किसी को सेंड करूँगा तो 2000 जाएगी। इधर से बैक करता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पर जो आपको मिशन मिल रहे हैं ना, मैं आपको मिशन दिखा दूँ सबसे पहले। तो यहाँ पर मैं मिशन पे चलता हूँ। यहाँ पर देखो कराकिन खेलने के लिए बोला जा रहा है ना, तो जो भी बंदे कराकिन ज़्यादा नहीं खेलते इस टाइम पे खेलना स्टार्ट कर दो, क्योंकि इस टाइम पे मिशन कंप्लीट करने के लिए सारे कराकिन को स्टार्ट कर रहे हैं एंड मरने के बाद एग्जिट कर दे रहे हैं। तो उसमें हो क्या रहा है, चिकन डिनर बहुत आसानी से मिल रहे हैं। मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं चलता हूँ करियर रिजल्ट पे। करियर रिजल्ट पे जाने के बाद आप देखोगे तो अनरैंक्ड मैंने कराकिन खेला, चिकन डिनर किया। नीचे आता हूँ तो मैंने रैंक्ड खेला, चिकन डिनर किया। थोड़ा सा और नीचे आता हूँ तो यहाँ पर मैंने रैंक्ड खेला, चिकन डिनर किया। तो अभी जिनका भी कराकिन वाला बचा हुआ है ना, मेरा बचा हुआ था, जैसे कि मैं प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर जाता हूँ होनर पे एंड यहाँ पर जाता हूँ अचीवमेंट पे। तो यहाँ पर आप देखोगे 50 चिकन डिनर करने थे कराकिन के अंदर, जो कि मैंने अभी तक किए नहीं थे क्योंकि मैं कराकिन ज़्यादा खेलता नहीं था। तो अभी आपके पास मौका है, अभी आप कराकिन वाला अगर अचीवमेंट कंप्लीट करना चाहते हो, क्योंकि अभी सारे क्या कर रहे हैं ना, मैच स्टार्ट करते हैं, एग्जिट कर देते हैं मरने के बाद। क्यों? क्योंकि उनको जो डेली मिशन है वो कंप्लीट करने हैं, ठीक है, उनको वाउचर चाहिए, जो वोटिंग करने वाले वाउचर हैं, जो आउटफिट रिडीम करने वाले वाउचर है वो। तो जिनका तो ये वाला अचीवमेंट बाकी है तो उनके पास मौका है, क्योंकि आधे से ज़्यादा बंदे तो मैच में जा रहे हैं मिशन करने, वो मर जाएंगे। मरने के बाद आपको सिर्फ सर्वाइव करना है, एंड वाली टीम से लड़ना पड़ेगा आपको। एंड में ज़्यादातर बोट ही मिलते हैं। अनरैंक्ड खेलो, रैंक्ड खेलो, जो भी आपका लग जाए वो खेलो एंड ये वाला अपना अचीवमेंट कंप्लीट कर लो, बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, फटाफट से यहाँ पर मैं अपनी अचीवमेंट जो कंप्लीट हुई है उसे कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो डेट भी 21 तारीख को मैंने ये कंप्लीट की है, मतलब आज ही कंप्लीट की है। तो आराम से आप कर लोगे कराकिन वाली अचीवमेंट। बाकी जो ये दो न्यू अचीवमेंट्स ऐड हुई हैं न्यू मोड के साथ, एक तो है एस वाली, एक है मैका वाली। तो इन दोनों अचीवमेंट्स को कैसे इजी वे में कंप्लीट करना है इसके ऊपर भी मैं एक पार्ट बनाऊंगा, क्योंकि अभी तक मैंने अचीवमेंट्स की तरफ ध्यान दिया नहीं था। तो मैंने आज से सोचा कि चलो अचीवमेंट की तरफ भी ध्यान दिया जाए, क्योंकि अचीवमेंट कंप्लीट करने के फायदे हमें बाद में मिलेंगे जब न्यू लेवल ऐड होंगे अचीवमेंट वाले। अब किन लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, लेवल जो है ना वो भाई सबके निकलेंगे। भाई साहब क्या बोल रहा हूँ मैं, रिवॉर्ड्स पे क्लिक करता हूँ, वो मीम याद आ जाए, वो मीम याद आ गया था मुझे, लेवल सबके निकलेंगे, बहुत चला था <laughs> भाई साहब। यहाँ पर देखो ये वाले लेवल की बात कर रहा हूँ मैं, इसमें क्या होता है दस दस क्रेड मिलती है। अभी यहाँ पर पैंसठ सौ तक लेवल आए हैं, पहले ये पैंसठ सौ तक भी नहीं थे, पहले ये चौबीस सौ तक थे, फिर ये बत्तीस सौ तक हुए, फिर चार हज़ार तक हुए, अब पैंसठ सौ तक हो गए हैं। पैंसठ सौ के बाद जब नए लेवल आएंगे ना तो अपने अचीवमेंट पॉइंट पहले से ही ज़्यादा होंगे, तो ऑटोमेटिक हमारे लेवल कंप्लीट हो जाएंगे। दस दस क्रेट अपने को उस टाइम पे मिल जाएगी जितने भी लेवल ऐड होंगे। अगर एक न्यू लेवल ऐड हुआ तो दस क्रेट, दो लेवल अगर ऐड हुए तो बीस क्रेट, अगर तीन लेवल ऐड हुए तो तीस क्रेट, अगर चार लेवल ऐड हुए तो चालीस क्रेट अपने को फ्री में मिल जाएगी। इस वजह से अचीवमेंट के ऊपर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। एंड थोड़े ही दिनों में न्यू अचीवमेंट के लेवल भी ऐड होंगे जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि हर एक डेढ़ साल बाद ये ऐड करते ही हैं, ठीक है। तो देखते हैं कब तक ये ऐड करते हैं। बाकी आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैंने ACHIEVEMENT के बारे में भी बता दिया जो कि अभी इजी वे में आपकी कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपकी पूरी टीम है तो तो मज़ा ही आ जाएगा आपका, चिकन डिनर कोई नहीं रोक सकता। बाकी अगर आपकी पूरी टीम नहीं है, अगर आप सोलो डुओ भी खेल रहे हो तो आप ऑटो मैचिंग ऑन करके खेलना, आराम से आप चिकन डिनर निकाल लोगे। कराकिन वाला करना चाहते हो तो कराकिन वाला कर लेना, अगर वीकेंडी वाला करना चाहते हो तो वीकेंडी वाला कर लेना, क्योंकि दोनों में ही आपको चिकन डिनर करने पे ACHIEVEMENT कंप्लीट होती है, ठीक है। बाकी किस किस में आपकी बाकी है, कौन कौन ACHIEVEMENT कंप्लीट करेगा इस वीडियो को देखने के बाद मुझे कमेंट करके बताना। बाकी न्यू इवेंट को मैंने पूरा का पूरा एक्सप्लेन कर दिया, रिवॉर्ड भी मैंने रिडीम कर लिए। बाकी आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।